हाई डियर लानर्स वेलकम बैक टू दे चैनल इंसे इन मिलकिक दीवार बनती है और दीवार लंबी होती जाती है क्या कभी आपने सोचा है कि हमारी बाड़ी कैसे गिरो करती है या हमारी बाड़ी कैसे लंबी होती हम कैसे हाइड गेन करते हैं या हमारी बाड़ी के अंदर कै से नहीं से पाई करते हैं आइए आज के वीडियो में इस बात पर डिस्क्स करते है हैं हमारी बोड्य के अंदर बैसिकली तरह के इसल मिलते है एक जिनने बादि के सेंट都是 Y spirit को दोस्री सिर्थ ने करते हैं इसल में और यह हम गिरो करते रहते हैं हमारे बॉडि के पार्ट्स ग्रो करते रहते हैं आज हम दूसरा फेज पढ़ने जा रहे हैं पहला फेज हम पहले पढ़ चुके हैं जिसका हम इंटर फेज कहते हैं एक सेल एक पैरेंट सेल या जो सेल डिवाइड होता है वो डिवाइड होने के बाद नियुली बॉन सेल या नए सेल में डिवाइड होता है, तो वो डिफरेंट फेजिस में घुजरते हैं, पहला मरिला जिसमें वो बड़े होंगे, गिरू होंगे, मैचूर होंगे उनके अंदर, तमाम पूटीन सिंटिसाइस होंगे, जिने, हम इंटरफेस कहते हैं, इंटरफे Mitosis और No.2 Miosis Mitosis Cell Debian पहली टाइप की Cell Debian है जिसके अंदर हमारी Body का Cell या Body के Somatic Cell अपनी Exact Copies बनाते हैं They make Exact Copies Divide होते हैं अपनी Exact Copies बनाते हैं और इस तरह हमारी Body के अंदर Number of Cell बढ़ते हैं और वो Cell जैसे बढ़ते हैं तो हम गिरो करते जाते हैं हम हाइट केंड करते जाते हैं हमारे टिशूज बढ़ते जाते हैं हमारे और्गन्स बढ़ते जाते हैं यह Cell Debian वो Cell Debian है जो हमारी Body के अंदर जब कहीं जखम होता है या कहीं कोई Body का पार्ट छिल जाता है तो वहां के इत्राफ में मौजूद सेल डिवाइड होते हैं और जखम को भरते हैं यानि यह Cell Debian माइटो से Cell Debian है हमें दो तरह दो तरीकों से मदद करती है दो तरीकों से हमारे Body के अंदर रोल प्ले करती है एक Growth में और दूसरी इन वांट्स को जखमों को Lost Body Parts को Lost Area को रेपियर करने में हल्प करती है MitoCist Cell Debian has been divided into four phases इन चार फेज की कहानी मैं आपको आज बता रहा हूँ इन फेज के अंदर क्या क्या होता है सबसे पहले प्रोफेज प्रोफेज के अंदर कुछ six points हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ और बार बार यह आगे आएंगी और एक ही बार बता रहा हूँ नोट कर लीजेगा ताकि आगे जब भी प्रोफेज मियोसिस में आए या जो भी आगे दुबारा कहीं प्रोफेज आए तो यह points आपके जहन में होने चाहिए सबसे पहले प्रोफेज में क्या होता है आम तोर पे जब हम सेल को देखते हैं तो हमें नुकलिर माटिरियल या क्रोमेटिन माटिरियल हमें दिखाई नहीं देता है इन्विजिबिल होता है प्रोफेज के दौरान ये क्रोमेटिन माटिरियल जो के कलस्टर की फॉर्म में पढ़ा हुआ है, गुच्छे की तरह पढ़ा हुआ है, उल्जा हुआ पढ़ा हुआ है, ये क्रोमेटिन माटियल लाइन अप होना शिरू हो जाता है, इनके क्रोमोजोम्स प्रॉफेस के पहले मरेले में, जब क्रोमेटिन माटियल लाइन अप हो Kromosomes travel करें जब citrus डिवाइड और Kromosomes travel करेंगे तो इनको जगह मिल सके एकस्टा जगह इनको चाहिए travel करने के लिए crater करता है बड़ी होता है वार्ण होती युकलियe होती है और इसके बाद आहीज सा जगम ऑजाती है एक संट्रोसूम के लिए and जो एक ऑगनेली होती हैं यह हमारे सेल के अंदर पेर में पड़े होते हैं एक सेंट्रोसोम सेल के एक एंड पर जला जाता है उसके बाद इसी फेज में यह स्पैंडल फाइबर्स या धागे बनाना शुरू करते हैं जो के इन क्रोमोजोम्स को ट्रवल करने में हेल्प करेंग बीच में डॉट लाइक सेंट्रोमेर कहते हैं उनके साथ जाकर अटेज होती हैं इनसान के अंदर क्रोमोजोम्स होते हैं वह 46 होते हैं यह 46 अपने अग्जक्ट कॉपीज बना किते हैं कहां पर मैंने आपको पहले बताया था सेल साइकल के इंटर फेज में इस फेज के दौ बना शुरू होती है और इस तरह एक सेल के अंदर दो सब्सक्राइबानिंग आफेंग द्रह गारिष स्टेटेक्थाइब आफेंग्ट Democrat and at the end of telophase, the cell membrane moves towards the inner ends and that's how cell divides into two new exact copies which are called daughter cells. तो ये कहाने थी इन चारों फेसे के जिसके अंदर एक सेल, इन चारों फेसे के अंदर गुजरने के बाद दो daughter cells में डिवाइड हो चुका है, अब सेल की exact दो copies बन चुकी है, अब ये फिर इसी cycle के तुरू पास होंगी और फिर से अगली मरेले में जाकर दो और cells बनाएंगी और इस तरह हमारी body के अंदर number of cell increase होते हैं और हम grow कर पाते हैं तो this is all about cell levian mitosis, I hope you have gained something, if you like the contents, then subscribe and like the channel, मिलते हैं पर जल्दी अगली topic के साथ मियोसिस में हैं